आओ खेलें opposite sentences opposite कार्थ होता है विप्रीत यह activity Prodigy for School Act के level 4 के vocabulary section में दिये गए what is the word opposites game से संबंदित है इस activity को खेलने से पूर्फ level 4 what is the word opposites game खेलें opposite sentences कार्थ होता है विलोम शब्द वाले वाक्य तो चलो शुरू करते हैं खेलना इस activity को खेलने के लिए आप सभी को दो टीमों में बटना होगा पहली टीम का कोई एक बच्चा कोई एक word सोच कर उससे एक sentence बनाएगा और आप बोलो night is very done पहली टीम का बच्चा उस word का opposite word बता कर उससे एक sentence बनाएगा आप इन वाक्यों को पहले हिंदी या हिंगलिश यानि आधियदूरी इंगलिश में भी बना सकते हैं यह गेम आप अपने किसी भी दोस्त के साथ खेल सकते हैं ध्यान रखें कि आप दुआरा बनाए गए वाक्यों का व्याकरण सही हो और आपने शब्दों का उपयो उचित किया हो इस activity के जरिये आप शब्दों का वाक्यों में उपयो करना सीखेंगे और इसके पीछे का व्याकरण भी समझेंगे इसके अलावा आप शब्दों के opposite forms भी सीखेंगे